Hello friends, welcome to basic classes. तो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम विलोपन विधि से कुछ समीकरणों को हल करेंगे, सीखेंगे कैसे करें, एकदम बहुत बेसिक से आपको बताएंगे, आपको पूरी समझ में आएगी फ्रेंड्स। तो ये मैंने कुछ समीकरण लिख लिए हैं, three x plus four y is equal to ten और two x minus two y is equal to two. मान लीजिए आप ये समीकरण एक, ये है हमारा समीकरण एक, ये हमारा क्या है, समीकरण एक है, और ये हमारा क्या है, समीकरण दो है। ये हमारा समीकरण दो, ये हमारा समीकरण एक और इसको समीकरण दो। देखिए विलोपन विधि से हल करने का मतलब क्या होता है। देखिए विलोपन, विलोपन का मतलब होता है विलुप्त करना, यानी या तो किसी फोर, फोर वाई को इसको टू वाई बनाकर विलुप्त करिए, या थ्री एक्स को थ्री, थ्री एक्स बनाकर विलुप्त करिए, चाहे जैसे भी करिए, लेकिन एक पद को विलुप्त करना पड़ता है। यानी थ्री एक्स या थ्री वाई एक्स, एक्स करके करिए, या फोर वाई या टू वाई को विलुप्त कर, करके करिए, मतलब इसको दोनों को बराबर करके करना पड़ता है विलुप्त। तो देखिए मान लीजिए कि मैं इसमें से, मैं इसमें से किसको मैं विलुप्त करूं, इसमें से मान लीजिए मैं इसको विलुप्त कर देता हूं, टू वाई को मैं विलुप्त करता हूं। तो देखिए विलुप्त करने के लिए, टू वाई को विलुप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यानी माइनस टू वाई को हमें बनाना है फोर वाई। तो फोर वाई बनाने के लिए हम दो से इसमें, अगर हम इसमें दो से गुणा कर देंगे तो ये हमारा फोर वाई खूब आसानी से बन जाएगा। अगर हम माइनस दो वाई है, अगर इसमें दो से गुणा कर देंगे तो हमको फोर वाई आसानी से बन जाएगा। तो लिखेंगे यहाँ पर समीकरण, यहाँ लिखेंगे समीकरण, समीकरण दो में, समीकरण दो में दोनों पक्षों, यानी एक पक्ष ये और एक पक्ष ये, दोनों पक्षों में दो से गुणा करने पर, दो से गुणा करने पर, इसको लिखना है आपको। ये फ्रेंड्स क्लास 10th के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है 2022 का, ये हमेशा पूछा जाता है। विलोपन विधि, प्रतिस्थापन, अधिकतम में विलोपन विधि का है, मतलब अधिकतम में पूछा जाता है। तो देखिए समीकरण दो में दो से गुणा करने पर, यानी इस समीकरण में अगर हम दो, दो से गुणा करने पर, तो मैं अगर दो से गुणा करूं तो दो दूनी चार एक्स माइनस टू वाई, दो दूनी चार वाई हो जाएगा, और इसमें करूँ तो चार वाई हो जाए, सॉरी चार हो जाएगा। समीकरण दो में हमने दो से गुणा किया दोनों पक्षों में, यहाँ लिख दे रहा हूँ गुणा करने पर दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में मैंने दो से गुणा किया, तो हमने यहाँ लिख दिया समीकरण दो में दोनों पक्षों में दो से गुणा करने पर। इसको मान लीजिए आप समीकरण तीन, इसको हम मान लेंगे समीकरण तीन, चार भी मान सकते हैं, कुछ भी आप मान सकते हैं। इसको मान लीजिए आप समीकरण तीन। अब जब इसका जब हम इसको बराबर कर दिए चार वाई को, तो अब बारी है विलुप्त करने की। तो लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक व दो को, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, सॉरी समीकरण एक और तीन को जोड़ने पर, समीकरण एक व तीन को जोड़ने पर, तो हमारा समीकरण एक क्या है हमारा three x plus four y is equal to ten, is equal to ten. ये है हमारा समीकरण एक, ये है हमारा समीकरण एक और ये है हमारा समीकरण तीन। इसमें हमें इसको हमको इसमें से जोड़ना है, तो four x minus four y is equal to चार, ये हमारा क्या है, ये हमारा समीकरण तीन है, ये है हमारा समीकरण तीन। अब हमने यहाँ क्या लिखा है, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, यानी हम यहाँ जोड़ेंगे तो यहाँ हमने जोड़ का चिन्ह लगा दिया, और जब इसमें जोड़ेंगे तो ये प्लस है और प्लस माइनस माइनस ही होगा, और ये हमारा हो जाएगा प्लस, तो ये हमारा हो जाएगा चार तीन सात एक्स। और ये प्लस माइनस माइनस हमेशा पता ही आपको कटता है, अगर प्लस माइनस माइनस रहेगा तो ये कटेगा, ये यहाँ से हम इसको काट देंगे, ठीक। अब काटने के बाद हमको यहाँ क्या मिला, यहाँ हमको मिला दस और चार चौदह, ठीक। अब देखिए seven x is equal to चौदह है, तो हम एक्स इज इक्वल टू चौदह बटा सात खूब आसानी से हो जाएगा, तो x का मान कितना हमारा हो जाएगा दो, x का मान कितना हमारा हुआ दो। अब हमने इसमें से x का मान ज्ञात कर लिया, अब हमें ज्ञात करना है y का मान। तो हमने जो समीकरण यहाँ लिख, लिखा है एक, एक मतलब जो हमने यहाँ समीकरण लिखा है, अगर हम इसी में अगर, अगर x का मान रख दें तो हमको y का मान मिल जाएगा। तो इसमें यहाँ लिखेंगे, हमने यहाँ लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक में, समीकरण एक में किसका मान रखना है, x का मान रखने पर, x का मान रखने पर x का मान रखने पर। अब हमारा समीकरण x क्या है, टू एक्स, आगे इसे हम लिख लेते हैं टू एक्स, उसके उस सॉरी समीकरण एक हमारा टू एक्स नहीं है, three x, three x plus four y is equal to ten, three x plus four y is equal to ten. अब समीकरण एक में x का मान हम यानी दो इसको रखेंगे इसमें, तो तीन गुणे दो प्लस चार y is equal to दस, ठीक। अब तीन दूनी छः आ प्लस चार वाई I is equal to दस, ठीक। अब ये छः प्लस में है तो इधर जाएगा तो हमेशा माइनस में जाएगा, तो four y I is equal to दस माइनस छः। अब four y is equal to कितना हो जाएगा, दस में से छः घटाएंगे तो चार। अब y is equal to ये गुणे में है तो ये जाएगा तो भाग में जाएगा, भाग में जाएगा, डिवाइड में जाएगा, अब ये कट जाएगा, is equal to एक। तो हमें y का मान कितना मिल गया, एक। हमें y का मान एक मिल गया। देखिए एक बार और मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए मान लीजिए समीकरण है, विलोपन का मतलब होता है विलुप्त करना, या तो आप इन दोनों को विलुप्त करिए या तो आप इन दोनों को विलुप्त करिए। विलुप्त करने के लिए दोनों को बराबर करना पड़ेगा। अगर दोनों को बराबर करें, इसमें हमने इसको बराबर किया है तो इसमें समीकरण अगर मान लीजिए हमको चार के बराबर इसको लाना है ना, तो हम इसमें दो से गुणा किए हैं, तो हमने समीकरण दो में, समीकरण दो में हमने दो से गुणा करने पर, यानी दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में, यानी एक पक्ष तो ये है, एक पक्ष तो ये है और एक पक्ष ये है, दोनों पक्षों में दो से गुणा करने पर, यानी गुणा कर दिया हमने दो दूनी चार एक्स माइनस दो दूनी चार वाई is equal to चार। अब समीकरण एक व तीन को जोड़ने पर, समीकरण एक बार तीन को जोड़ देंगे तो जोड़ेंगे तो यहाँ प्लस का चिन्ह, अगर देखिए अगर यहाँ प्लस माइनस रहता है, अगर यहाँ प्लस और माइनस रहे तो जुटेगा, यानी प्लस का चिन्ह लगाएंगे, ठीक। और अगर माइनस माइनस रहता है तो माइनस का चिन्ह लगाएंगे। तो यहाँ प्लस माइनस है तो यहाँ प्लस माइनस है तो हमने प्लस का चिन्ह लगाया, यानी प्लस के चिन्ह से जोड़ दिया हमने इसको, तो जोड़ा तो यहाँ प्लस और यहाँ प्लस माइनस तो माइनस ही होगा, और ये प्लस, इसको विलुप्त कर दिया, यानी हमने एक पद को विलुप्त कर दिया बराबर करके, और ये चार तीन सात एक्स हो गया, और ये टेन टेन और ये चौदह चौदह हो गया। अब x का मान हमने यहाँ दो निकाल लिया। अब x का मान निकाल लिया तो या तो आप इस समीकरण में रखिए या तो आप इस समीकरण में रखिए, दोनों का आंसर बराबर ही आएगा। हमने इसमें इसका मान रख लिया समीकरण एक में, तो हमने यहाँ पर समीकरण एक में मान रखा तो हमके y का मान कितना मिल गया, एक मिल गया। तो फ्रेंड्स हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा, क्योंकि मैंने बहुत ही विस्तार से इसको बताया है। इस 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 क्वेश्चन को ये 2022 में बोर्ड एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था, ये हमेशा पूछा जाता है विलोपन विधि का पाँच नंबर का सवाल। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।